Welcome to LEARNINGTUBE channel. SSC previous year series में आज हम लोग सीजीएल के मैथ के पेपर का सॉल्यूशन देखेंगे। जो एग्जाम 6 जून 2019 को SHIFT 3RD में हुआ था उस पेपर का सॉल्यूशन देखेंगे। इससे पहले 6 जून और 4 जून का फर्स्ट सेकंड थर्ड SHIFT का हो चुका है और आज जो है वो 6 जून के थर्ड SHIFT का होगा। इसमें है पहला त्रिभुज ए सी ई में बी और डी जो है क्रमशः भुजा ए सी और सी पर स्थित है और बी डी समानांतर ए ई दिया गया है। तो अगर बी डी समानांतर ए ई दिया गया है तो हम लोग क्या करते हैं, ए ई को नीचे बना लेते हैं, ए ई और सी, ए सी ई त्रिभुज है ना, तो ए ई नीचे कर लेते हैं और सी यहाँ ले लेते हैं, ठीक है। और बी डी जो है वो ए ई के समानांतर है, यानी ये जो बी और डी जो है वो ए ई के समानांतर हो गया। इस प्रकार है कि ए ई जो है आठ बट्टा तीन बी डी के बराबर है, यानी ए ई बराबर क्या दिया गया है, आठ बट्टा तीन बी डी। अगर हम इस बी डी को काट के नीचे लाएंगे तब ए ई बट्टा बी डी आठ बट्टा तीन आ गया, यानी ए ई और बी डी का जो अनुपात आया आठ अनुपात तीन, इसका मतलब अनुपात में ए ई का लंबाई आठ तो बी डी का लंबाई तीन हो जाएगा। तो क्या चीज़ निकालना है, त्रिभुज बी डी सी का क्षेत्रफल, यानी ये त्रिभुज बी डी सी का क्षेत्रफल, यानी area of triangle B D C और ए ई सी का क्षेत्रफल, यानी area of triangle A E C का क्षेत्रफल निकालना है। तो हम लोग को पता है कि जब त्रिभुज में ये बी डी ये ए ई के समानांतर होता है तब जो क्या होता है कि ये सी बी डी यानी बी सी डी त्रिभुज और ये त्रिभुज बड़ा वाला त्रिभुज ए बी ई, ये ए बी ई त्रिभुज क्या हो जाता है, समरूप हो जाता है। और जब ये समरूप होगा तो उसके एरिया का जो अनुपात होगा साइड के अनुपात के स्क्वायर के बराबर हो जाएगा, यानी बी डी बट्टा ए ई का स्क्वायर हो जाएगा। तो बी डी कितना दिया था तीन और ए ई आठ, यानी तीन बट्टा आठ का स्क्वायर यानी नौ बट्टा चौंसठ, यानी नौ अनुपात चौंसठ। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा। अब नेक्स्ट सवाल आते हैं। इसमें क्या दिया गया, साइन थीटा बट्टा one cos, sorry cos theta बट्टा one minus sine theta plus cos theta बट्टा वन प्लस साइन थीटा बट्टा चार दिया गया है, यानी थीटा का मान जो है वो जीरो से लेकर नब्बे के बीच में है, तो tan theta plus cosec theta है। देखिए कभी कभी ना हम लोग बेसिक से भी सवाल को बनाएंगे तो बहुत ही ईजी में बन जाएगा। जैसे अगर हम इसमें कॉस थीटा अगर हम कॉमन लेते हैं तो यहाँ क्या बचेगा, one by one minus sine theta plus यहाँ क्या बचेगा, one by one plus sine theta, और ये किसके बराबर है, चार के बराबर है, ठीक है। अब यहाँ पे कॉस थीटा एलसीएम लेते हैं और यहाँ पे क्या होगा, अगर ये दोनों एल इस दोनों का एलसीएम लेंगे तो मल्टीप्लाई हो जाएगा, मल्टीप्लाई होगा तो वन माइनस साइन थीटा और वन प्लस साइन थीटा, यानी A minus A square minus B square, यानी A minus B into A plus B, यानी A square minus B square one minus sine square theta, और ये वन प्लस साइन थीटा यहाँ चला आएगा और ये वन माइनस साइन थीटा वहाँ चला जाएगा, बराबर कितना आ गया, फोर आ गया। तो ये साइन थीटा से साइन थीटा कैंसिल हो जाएगा। उसके बाद यहाँ क्या बचेगा, कॉस थीटा इंटू ये वन अब plus one two by one minus sine square theta क्या होता है, कॉस स्क्वायर थीटा बराबर चार। ये दो से कितना बार में कटेगा, दो बार में, ये कॉस स्क्वायर थीटा से एक कॉस थीटा हट जाएगा।
अब ये जो कॉस थीटा ऊपर जाएगा और दो नीचे आएगा तो इसका मतलब कॉस थीटा बराबर क्या आ गया, एक बट्टा दो आ गया, तो इसका मतलब थीटा बराबर क्या आ जाएगा, सिक्सटी डिग्री, यानी कॉस सिक्सटी होता है एक बट्टा दो, यानी थीटा का मान जब सिक्सटी डिग्री आ गया तो हम क्या करेंगे, यही सिक्सटी डिग्री का मान इसमें पुट कर देंगे, तो टेन सिक्सटी कितना हो जाएगा, root three plus cosec sixty यानी टू बाई रूट थ्री। अगर हम यहाँ पे रूट थ्री एलसीएम लेंगे तो ये रूट थ्री और ये रूट थ्री मल्टीप्लाई होगा तो तीन और प्लस दो पाँच बट्टा रूट तीन आएगा। पाँच बट्टा रूट तीन कोई ऑप्शन में नहीं है तो क्या करते हैं, परिमेयकरण करते हैं, रूट तीन बट्टा रूट तीन से परिमेयकरण कर देते हैं, तो ऊपर बचेगा पाँच रूट तीन और नीचे रूट तीन गुने रूट तीन तीन, यानी पाँच रूट तीन बट्टा तीन, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर होगा। अब नेक्स्ट सवाल आते हैं, यानी इस इस टाइप का सवाल जो है हम लोग पिछले वीडियो में भी अच्छे से देखे थे और उसमें हम लोग क्या करते थे, जो रेशियो को बैलेंस करने की कोशिश करते थे, सॉरी औसत एवरेज को बैलेंस करने की कोशिश करते थे। जैसे ग्यारह संख्या का औसत अगर चौवन है तो हम लोग क्या करते थे, सभी को चौवन बनाने की कोशिश करते थे। तो उसमें से पहली चार संख्या का जो औसत है वो अड़तालीस है, यानी अगर ग्यारह संख्या का औसत चौवन है तो यानी सभी संख्या को हम लोग क्या करेंगे, अगर चौवन चौवन रखेंगे तो भी, तो भी औसत चौवन ही आएगा। अगर पहली चार संख्या का औसत जो है वो कितना था, अड़तालीस था, तो इसका मतलब औसत से कितना कम था, छः कम था। औसत से छः कम, एक संख्या छः कम था तो चार संख्या में यानी ओवरऑल माइनस चौबीस कम होगा, यानी पहला जो चार संख्या था वो चौबीस कम था। और अगली चार संख्या का औसत पहले चार के तुलना में पच्चीस परसेंट अधिक है, यानी फिर अगला चार संख्या जो बचेगा उसका औसत पहले की तुलना में पच्चीस परसेंट अधिक है, यानी अड़तालीस का अगर हम पच्चीस परसेंट निकालेंगे, यानी पच्चीस परसेंट एक बट्टा चार निकालेंगे तो बारह आएगा। अगर बारह अधिक होगा तो इसका मतलब अगला जो चार संख्या होगा वो साठ होगा। अड़तालीस से पच्चीस परसेंट अधिक कितना हो जाएगा, साठ हो जाएगा। अगर अगला चार संख्या साठ है तो औसत से कितना ज़्यादा है, छः ज़्यादा है। अगर ओवरऑल बात करें तो यानी छः चौका चौबीस ज़्यादा होगा, यानी ये चार संख्या चौबीस कम था और ये चार संख्या चौबीस ज़्यादा है, तो ये दोनों मिलकर औसत को मेंटेन कर रहा है, अंतर तो जीरो का हो रहा है, तो इसका मतलब आठ संख्या तक का औसत मेंटेन है, तो आगे का भी तीन संख्या का औसत क्या होगा, मेंटेन ही रहेगा, यानी चौवन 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 ही रहेगा। तो इसका मतलब आगे के तीन संख्या का योग कितना हो जाएगा, बारह, एक सौ बासठ हो जाएगा, यानी आगे का तीन संख्या का योग, आगे तीन का योग कितना हो जाएगा, एक सौ बासठ ही होगा। अब आते हैं नौवीं संख्या ग्यारहवीं से आठ अधिक है और दसवीं ग्यारहवीं से चार अधिक है, यानी नौवीं दसवीं और ग्यारहवीं। नौवीं संख्या जो है ग्यारहवीं से चार अधिक, आठ अधिक और दसवीं संख्या ग्यारहवीं से चार अधिक, यानी अगर हम इसको एक्स मानेंगे ग्यारहवीं को तो नौवीं संख्या एक्स प्लस आठ हो जाएगा और दसवीं संख्या एक्स प्लस फोर हो जाएगा।
तो यहाँ पे इस तीनों का योग कितना आ गया था, एक सौ बासठ, यानी एक्स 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 यानी थ्री एक्स प्लस बारह बराबर एक सौ बासठ, तो थ्री एक्स बराबर डेढ़ सौ, तो एक्स बराबर कितना हो जाएगा, पचास हो जाएगा। ठीक है, तो हमें क्या चीज़ पूछा जा रहा है, नौवीं और दसवीं संख्या का औसत ना, यानी ये दोनों संख्या का औसत पूछा जा रहा है, ये दोनों संख्या का औसत। अगर हम यहाँ पे औसत निकालेंगे तो टू एक्स प्लस बारह टोटल योग हो गया, अगर हम इसको दो से डिवाइड करेंगे तो औसत आ जाएगा, यानी औसत कितना आ रहा है, एक्स प्लस छः आ रहा है, और एक्स का मान कितना था पचास, यानी पचास प्लस छः छप्पन हो जाएगा इसका औसत, सॉरी इसका जो नौवीं और दसवीं संख्या का औसत आएगा वो छप्पन, ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर होगा। अब नेक्स्ट सवाल देखते हैं। ओ केंद्र और त्रिज्या दस सेंटीमीटर वाले वृत्त में पी क्यू और आर एस एक्स और बारह सेंटीमीटर लंबाई की दो समानांतर जीवा है और दोनों ही ओ के विपरीत दिशा में है। तो सबसे पहले एक सर्कल बना लेते हैं, ये सर्कल रहा, इसका केंद्र ओ है, इसका ये केंद्र जो है वो ओ मान लेते हैं। ठीक है, अब क्या चीज़ बोला जा रहा है कि पी क्यू और आर एस दो जीवा है, दोनों ही केंद्र के विपरीत दिशा में, यानी पी क्यू इसको मान लेते हैं और आर एस इसको मान लेते हैं। ये बहुत ही ईजी सवाल है, जितना जल्दी आप फिगर ड्रॉ कर लीजिएगा उतना जल्दी ये सवाल बन जाएगा। ठीक है, दोनों विपरीत दिशा में, ये एक्स मीटर लंबा है और ये बारह मीटर लंबा है। ठीक है, और ये वृत्त का जो त्रिज्या कितना दिया गया है, सॉरी ये वृत्त का जो त्रिज्या है वो दस सेंटीमीटर है, ये भी वृत्त का त्रिज्या ये भी दस सेंटीमीटर होगा। अगर हम इस केंद्र से इस पे अगर हम लंब डालेंगे, ये लंब डालेंगे तो ये उसको दो बराबर भागों में बांटेगा, ये छः छः में बांटेगा, दो बराबर भागों छः छः में बांटेगा। अगर ये छः ये दस तो ये आठ हो जाएगा, छः आठ दस का ट्रिपलेट बनेगा, यानी इसका मतलब ये दूरी जो है आठ हो जाएगा। अब क्या चीज़ बोला जा रहा है आगे कि पी क्यू और आर एस के बीच का दूरी चौदह है, यानी ये टोटल दूरी चौदह है, ये टोटल दूरी, और जिसमें से यहाँ से लेकर यहाँ तक आठ है, तो ये जो ऊपर वाला दूरी होगा वो कितना हो जाएगा छः। अब जब ये छः होगा और ये दस दिया गया है तो इस त्रिभुज में यानी दूरी हमेशा लंबवत होता है, दूरी हमेशा क्या होता है लंबवत होता है, यानी ये दस है और ये छः है तो इसका मतलब ये आठ हो जाएगा। अगर ये आठ तो ये जो लंब होता है उसको दो बराबर भागों में बांटता है जीवा को, केंद्र से अगर हम इस पर लंब डालते हैं तो जीवा को दो बराबर भागों में बांटते हैं, यानी ये आठ तो ये भी आठ, तो इसका मतलब टोटल एक्स का लंबाई आठ प्लस आठ सोलह, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अब नेक्स्ट सवाल देखते हैं। एक दस अंकों की संख्या दो जीरो नौ चार एक्स आठ चार तीन वाई दो, ठीक है, वो अट्ठासी से विभाज्य है तो एक्स के अधिकतम संभव मान के लिए, यानी एक्स का जो है अधिकतम संभव मान के लिए five x minus seven y का मान कितना होगा। देखिए यहाँ पे थोड़ा अच्छे से समझना पड़ेगा।
अगर y का अधिकतम संभव मान बोलता तब सवाल ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं होता, लेकिन ये x का अधिकतम संभव मान पूछ दिया है तो ये सवाल को थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड कर दिया गया है। इसको कैसे बनाएंगे वो देखेंगे। अगर ये अट्ठासी से विभाज्य है, अट्ठासी से विभाज्य है अगर ये, तो इसका मतलब ये क्या होगा कि आठ से भी विभाज्य होगा और ग्यारह से भी विभाज्य होगा। अगर हम आठ का डिविजिबिलिटी चेक करें तो यानी लास्ट का तीन अंक चेक करेंगे, लास्ट का तीन अंक यानी थ्री वाई टू में अगर हम लास्ट का तीन अंक चेक करेंगे तो y का स्थान पे क्या क्या आ सकता है। देखिए यहाँ दो है तो आठ के टेबल में ये एक तो या तो बहत्तर पे आता है दो या तो बत्तीस पे आता है दो, ठीक है। तो अगर हम यहाँ पे y के बदले में यानी आठ चौका बत्तीस, ठीक है, अगर फिर तीन शेष बच जाएगा तो फिर ये तीन दो मिलके बत्तीस हो जाएगा और कट जाएगा, तो यानी इसका मतलब y के स्थान पे क्या आ जाएगा, पाँच हो जाएगा। Y के स्थान पे पाँच रखेंगे तभी तो तीन पाँच दो रहेगा और आठ चौका बत्तीस तीन तीन शेष बच जाएगा, फिर आठ चौका बत्तीस फिर कट जाएगा। इसका मतलब y के स्थान पे क्या आ जाएगा, पाँच आ जाएगा। और भी मान पॉसिबल है, अभी एक ही मान नहीं है, और भी मान पॉसिबल है। एक मान तो y का पाँच पॉसिबल है। अगर बत्तीस लाना है, जैसे अगर बत्तीस लाना है तो मतलब आठ बत्तीस लाना है तो और कोई मान पॉसिबल है, आठ चौका बत्तीस आठ पंच चालीस, और कोई मान पॉसिबल नहीं बत्तीस। लेकिन अगर बहत्तर लाना है तो आपको दो दो मान और पॉसिबल होगा यहाँ पे। जैसे अगर बहत्तर लाना रहेगा हमें तो आठ का चौबीस तो सॉरी आठ आठ चौका बत्तीस, बत्तीस तो लगेगा ही। अगर सात और बच जाएगा यहाँ पे, इसका मतलब अगर यहाँ पे नौ रहेगा तो फिर सात शेष बच जाएगा और फिर ये दो उतर जाएगा, सात शेष बच के ये दो उतर जाएगा। तो इसका मतलब अगर y के स्थान पे अगर नौ भी रहेगा तो ये आठ से कट जाएगा। अब एक चीज़ और, y के स्थान पे नौ भी रहेगा तो ये आठ से कट जाएगा। अब एक बात और, बहत्तर रखने पे y के स्थान पे एक और मान संभव होता है। अगर हम यहाँ पे अगर हम यहाँ पे चौबीस बार में ही लगाएं, चौबीस बार में ही लगाएं, ठीक है, तो तो यहाँ पे अगर y के स्थान पे एक रहेगा तो यहाँ सात शेष बच जाएगा, y के स्थान पे एक रहती है यहाँ सात, तो फिर दो उतरेगा तो बहत्तर कट जाएगा। तो इसका मतलब y का तीन मान संभव है एक पाँच नौ। यहाँ पे y का तीन मान संभव है वो एक पाँच नौ। अगर ये सवाल आता है ना y का अधिकतम मान के लिए, तब यहाँ पे सवाल इजी हो जाता, तब हम y का अधिकतम मान नौ रख के इस सवाल को बना लेते हैं। लेकिन यहाँ पे बोला जा रहा है x का अधिकतम संभव मान, तो हमें यहाँ क्या करना पड़ेगा, x का मान निकालना पड़ेगा। अब हम क्या करते हैं, y का स्थान पे मेरा क्या आ गया, सॉरी एक मिनट, यहाँ पे y रहने देते हैं, यानी y का स्थान पे मेरा एक या तो पाँच या तो नौ होगा। अब देखते हैं ग्यारह का डिविजिबिलिटी चेक करके, ये नौ दो ग्यारह प्लस एक्स प्लस चार, ग्यारह चार पंद्रह प्लस वाई, यानी पंद्रह प्लस एक्स प्लस वाई सम अंकों का, सॉरी सम अंकों का योग आ रहा है। और यहाँ पे देखें तो चार आठ चार बारह तीन पंद्रह दो सत्रह, यानी सत्रह जो है वो विषम अंकों का योग आ रहा है। और ग्यारह का डिविजिबिलिटी का क्या नियम होता है कि जो सम अंक और विषम अंक का जो अंतर होता है वो या तो जीरो होना चाहिए या तो ग्यारह का मल्टीपल, यानी इस दोनों में अगर हम जीरो कर, करने की कोशिश करेंगे तो, तो हम अगर y का मान एक रखते हैं तो x का मान क्या आ जाएगा, एक आ जाएगा, अगर जीरो करने की कोशिश करते हैं, ठीक है। तो इसका मतलब y का मान एक तो x का मान एक आ गया, y एक तो x एक। अब एक चीज़ और, अगर हम इसको मान चलो y का मान पाँच रखेंगे तब ये जीरो नहीं होगा, क्योंकि पंद्रह पाँच बीस तो यही हो जाएगा, तो x का मान भी कुछ रखना पड़ेगा। Y का मान अगर हम पाँच रखेंगे ना तो ऐसा करते हैं, इस दोनों का अंतर ग्यारह भी होगा तो चलेगा, इस दोनों का अंतर ग्यारह, अगर हम इसमें ग्यारह ऐड कर दें यानी अट्ठाईस, अट्ठाईस यानी ये मान अट्ठाईस हो जाए तो चलेगा, क्योंकि ग्यारह ऐड करेंगे तो ये अट्ठाईस हो जाएगा और ये भी अट्ठाईस हो जाएगा तो अट्ठाईस अट्ठाईस मतलब जीरो हो जाएगा। तो ऐसा करते अगर हम y के बदले में पाँच रखते हैं तो पंद्रह पाँच बीस हो जाएगा और y के x के बदले में तब क्या आ जाएगा आठ अट्ठाईस। अगर हम y के बदले में नौ रखते हैं तो पंद्रह नौ चौबीस और तो x के बदले में क्या आ जाएगा चार, यानी तीन मान यहाँ पे पॉसिबल आया। पहला मान अगर y एक तो x भी एक, y पाँच तो x आठ, y नौ तो x चार। तो इसमें क्या चीज़ पूछा जा रहा है, x का अधिकतम संभव मान। तो x का अधिकतम संभव मान क्या है, आठ है। तो x का अधिकतम संभव मान के लिए यानी जब x का अधिकतम संभव मान आठ तो y कितना पाँच, यानी आठ पंचे चालीस और सात पंचे पैंतीस, यानी चालीस में से पैंतीस गया पाँच, यानी इसका जो आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए होगा। बहुत लोग इसको बनाते होंगे, उसको आंसर याद होगा तो डायरेक्ट आठ पाँच ले लेंगे, बोलेंगे एक ही मान पॉसिबल नहीं, यहाँ पे तीन मान पॉसिबल है और तीनों मान लेकर बनाना पड़ेगा, नहीं तो कभी भी गलती कर सकते हैं। अब नेक्स्ट सवाल देखते हैं। ये three root three x cube minus two root two y cube is equal to three root three x minus root two y a x square plus b y square plus c x y. तो इसमें ए गुना बी प्लस सी, यानी पहले ए बी सी का निकालना है मान, उसके बाद हम लोग इसका कैलकुलेशन कर सकते हैं। अगर यहाँ देखें तो इस फॉर्म में तोड़ने की कोशिश करते हैं, यानी ये रूट थ्री एक्स का whole cube minus root two y का होल क्यूब है, ये भाग, ठीक है, इसको हम बाद में यूज करेंगे। तो रूट थ्री एक्स का होल क्यूब यानी a cube minus b cube क्या होता है, ए माइनस बी यानी root three x minus root two y a minus b into a square करेंगे तो three x plus b square करेंगे तो ये बी स्क्वायर करेंगे तो टू वाई और plus a b, a b करेंगे तो रूट थ्री और गुने रूट टू यानी रूट सिक्स एक्स वाई।
यानी A A minus B, A cube minus B cube के फॉर्म में इसको तोड़ दिए। और ये किसके बराबर है, ये बराबर है रूट इसके बराबर, यानी root three x minus root two y into A x square plus B y square plus C x y, इसके बराबर है ये। तो यहाँ से root three x minus root two y cancel हो जाएगा दोनों तरफ, ये दोनों कैंसिल आउट हो जाएगा। एक्स स्क्वायर का कॉफिशिएंट यहाँ पे, सॉरी एक्स स्क्वायर रहेगा यहाँ भी, यहाँ पे एक्स स्क्वायर का कॉफिशिएंट ए है और यहाँ पे एक्स स्क्वायर का कॉफिशिएंट तीन है, तो इसका मतलब ए का मान तीन हो जाएगा। यहाँ पे वाई स्क्वायर का कॉफिशिएंट दो है, यहाँ पे वाई स्क्वायर का कॉफिशिएंट बी है, तो इसका मतलब बी का मान जो है दो हो जाएगा। यहाँ पे एक्स वाई का कॉफिशिएंट रूट सिक्स है और यहाँ पे एक्स वाई का कॉफिशिएंट सी है, तो यानी सी का मान क्या हो जाएगा रूट सिक्स। तो हमें क्या चीज़ निकालना है, ए गुना बी भागा सी, तो ए गुना बी करेंगे तो तीन गुना छः और भागा सी के बदले में रूट छः, तो यहाँ से अगर ये रूट से छः से काटेंगे तो ये रूट छः बार में कटेगा, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अब नेक्स्ट सवाल आते हैं, किसी काम को करने के लिए ए बी सी की क्षमता का जो अनुपात है सात पाँच और छः है, यानी ए बी और सी का जो क्षमता है वो कितना है, सात अनुपात पाँच अनुपात छः है, ठीक है। एक साथ काम करते हुए उस काम को पैंतीस दिनों में पूरा कर सकता है, यानी अगर हम क्षमता को दिन से गुना कर देते हैं तो क्या आता है, टोटल काम आता है। तो जब वे एक साथ काम करते हैं तो पैंतीस दिन में करता है, यानी जब एक साथ काम करेंगे तो टोटल क्षमता कितना हो जाएगा, सात पाँच बारह छः अठारह, यानी अठारह क्षमता से काम करने पर अगर पैंतीस दिन लगता है तो इसका मतलब जो टोटल काम होगा, टोटल काम कितना हो जाएगा, अठारह गुने पैंतीस, ठीक है, यानी अठारह पंचे नब्बे और ये छः सौ तीस हो जाएगा, अठारह ते चौवन नौ तीस, छः सौ तीस टोटल काम हो जाएगा। अब इस टोटल काम में से बी और सी ने मिलकर इक्कीस दिन काम किया। अगर बी और सी मिलकर काम करेगा तो टोटल क्षमता ग्यारह, ग्यारह क्षमता से अगर इक्कीस दिन काम करेगा तो टोटल कितना काम कर लेगा, ग्यारह के सॉरी दो सौ इकतीस काम कर लेगा। अगर ग्यारह क्षमता से इक्कीस दिन काम करेगा दो सौ इकतीस काम कर लेगा, तो शेष काम कितना बचेगा, शेष काम यानी टोटल 630 में से अगर 231 काम हो गया तो शेष काम यानी तीन सौ निन्यानवे बचेगा। अब इस शेष काम को कौन कर रहा है, ए कर रहा है। शेष काम को ए कितने दिन समाप्त करेगा, यानी तीन सौ निन्यानवे काम को सात क्षमता से कितना दिन करेगा, सात से डिवाइड करके निकाल लेंगे, यानी सात पंचे पैंतीस और सात सत्ते उनचास, यानी संतावन दिन में शेष काम को करेगा। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। अब नेक्स्ट सवाल आते हैं, कुछ फलों को एक सौ रुपया में ग्यारह की दर से और उतने ही फल को एक सौ रुपया में नौ की दर से खरीदे जाते हैं। यदि सभी फलों को एक सौ रुपया में दस की दर से बेचा जाता है तो पूरे लेन देन में लाभ या हानि कितना होगा। देखिए सबसे पहले हम क्या करते हैं, इसको अनुपात में ले आते हैं। अनुपात में इसका सीपी यानी फर्स्ट का सीपी, सेकेंड का सीपी और और ये जब दोनों मिला देते हैं, यानी जब दोनों को मिक्स कर देते हैं तब का एसपी, यानी दोनों सीपी और एसपी को हम लोग क्या करते हैं, अनुपात में ले आते हैं। अगर कुछ फलों को एक सौ रुपया में ग्यारह की दर से खरीदा, तो यानी ग्यारह फल का कीमत अगर सौ रुपया, तो एक फल का कीमत ग्यारह बट्टा सौ रुपया, सॉरी सौ बट्टा ग्यारह रुपया। अगर ग्यारह फल का कीमत सौ रुपया तो एक फल का कीमत कितना हो जाएगा, सौ बट्टा ग्यारह रुपया। फिर उसी तरह दूसरा फल का यानी नौ फल का कीमत सौ रुपया, तो एक फल का कीमत सौ बट्टा नौ रुपया। फिर बेचा किस दर से जाता है, यानी सौ फल को दस के दर से बेचा जाता है, तो एक फल का कीमत कितना हो जाएगा, सौ बट्टा दस हो जाएगा। अब इसके तीनों का सीपी और एसपी का अनुपात कितना हो जाएगा, अगर हम यहाँ से काटेंगे ये तीनों दस कट जाएगा, यानी ये एलसीएम लेंगे तो ग्यारह गुने नौ गुने दस एलसीएम आ जाएगा, और ग्यारह तो रहेगा ही, यहाँ केवल नौ और दस को गुना करेंगे तो नब्बे यहाँ पे आ जाएगा अनुपात। ये नौ तो रहेगा ही, अब ये ग्यारह और ये दस को गुना करेंगे तो एक सौ दस यहाँ आ जाएगा अनुपात। अब ये दस रहेगा ही, इस दोनों गुना करेंगे तो ग्यारह गुने नौ निन्यानवे, ठीक है। अब इसके क्रय मूल्य का अनुपात आ गया, यानी पहला का क्रय मूल्य अगर नब्बे रुपया तो दूसरा का क्रय मूल्य एक सौ दस रुपया, तब इसको मिक्स करके वो निन्यानवे रुपया में बेचता है, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, पहला टाइप का अगर हम एक सेब खरीदें तो दूसरा टाइप का भी एक ही सेब खरीदेंगे, तो टोटल मेरा जो सीपी आएगा वो दो सौ का आ जाएगा। अगर पहला टाइप का एक सेब खरीदे, दूसरा टाइप का एक ही सेब खरीदेंगे, टोटल सीपी दो सौ हो जाएगा। और मेरे पास टोटल सेब कितना हो जाएगा, दो सेब हो जाएगा। और इस दो सेब को अगर हम निन्यानवे रुपये प्रति के हिसाब से बेचेंगे, ये एसपी है ना, अगर निन्यानवे रुपये प्रति हिसाब से देखेंगे बेचेंगे तो एसपी कितना हो जाएगा, नौ दो अठारह, नौ दो अठारह एक उन्नीस, यानी एक सौ अंठानवे रुपये एसपी हो जाएगा। यानी दो सौ रुपये में खरीदे और एक सौ अंठानवे रुपये में बेचें, तब जो लॉस होगा, यानी कम में बेचे तो इसका मतलब हानि होगा, कितना का हानि हो रहा है, दो का, क्रय मूल्य दो सौ पे गुने सौ, यानी एक परसेंट का हानि हो रहा है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो इस तरह का सवाल जब भी आए तो हम क्या करेंगे, इसको अनुपात में कन्वर्ट कर लेंगे। अब नेक्स्ट सवाल लेते हैं, यानी ये जो ट्रिगोनोमेट्रिक फंक्शन का जो मान है वो किसमें लाना है, न्यूमेरिकल वैल्यू में लाना है, तो थीटा का कोई भी मान पुट कर देंगे। अगर हम थीटा का मान यहाँ पे ये साइन थीटा का बात करें ना, साइन और कोसेक का बात करें ना, तो तीस डिग्री रख लेते हैं, क्योंकि तीस डिग्री पर ये मतलब एक एक बट्टा दो, यानी थोड़ा सा कैलकुलेशन करने में सुविधा होगा। तो साइन तीस डिग्री लेंगे ना तो वन बाय साइन तीस कितना होता है, एक बट्टा दो, एक बट्टा दो माइनस कॉट तीस कितना होता है, रूट थ्री, रूट थ्री का square three by one plus ये वन प्लस कोसेक तीस ना, तो कोसेक तीस कितना होता है, दो प्लस दो, ये दो ऊपर चला जाएगा माइनस ये तीन बट्टा तीन, यानी ये कट के एक हो जाएगा, इन दो में से गया एक, यानी इसका जो आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। तो न्यूमेरिकल वैल्यू में जब भी आंसर निकालना है ट्रिगोनोमेट्रिक फंक्शन का तो थीटा का कोई भी मान पुट कर देंगे।
अब नेक्स्ट सवाल देखते हैं, जैसे इसमें दिया गया है तो इसमें भी हम क्या करते हैं, थीटा का कोई भी मान पुट कर देंगे। अगर थीटा का मान हम यहाँ पे क्या पुट कर सकते हैं, यहाँ पे भी हम लोग क्या करते हैं, थर्टी डिग्री ही पुट करते हैं ताकि हमें कैलकुलेशन करने में सुविधा है, रूट यानी रूट का चक्कर नहीं पड़ेगा। तो अगर हम थीटा का मान थर्टी डिग्री पुट करेंगे तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, one by one plus sine thirty कितना होता है, एक बट्टा दो, और एक बट्टा दो का स्क्वायर एक बट्टा चार, plus one by one plus cosec thirty, cosec thirty कितना होता है दो, दो का स्क्वायर चार। अगर हम यहाँ पे कैलकुलेशन करेंगे ये पाँच बट्टा चार आएगा, तो ये चार ऊपर और पाँच नीचे, प्लस ये एक बट्टा पाँच यानी चार बट्टा पाँच प्लस एक बट्टा पाँच यानी पाँच बट्टा पाँच, कट के कितना गया एक, यानी इसका जो आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अब नेक्स्ट सवाल देखते हैं। सुधा अपनी आय का पंद्रह परसेंट बचाती है, यानी कहने का मतलब सुधा का अगर आय सौ रुपया है तो उसका जो बचत है वो कितना होगा, पंद्रह रुपया होगा। तो इसका मतलब उसका खर्च कितना हो जाएगा, पचासी रुपया। सुधा अपने आय का पंद्रह परसेंट बचाती है, यानी सुधा का अगर हम सौ रुपया मानेंगे तो पंद्रह रुपया बचाती है तो पचासी रुपया खर्च करती है। अब क्या बोला, यदि ब्याज में बीस परसेंट का वृद्धि होता है तो पचासी का बीस परसेंट कितना होता है, यानी बीस परसेंट निकालेंगे एक बट्टा पाँच भाग निकालेंगे, एक बट्टा पाँच भाग सत्रह, और सत्रह अगर हम इसमें वृद्धि करेंगे तो ये एक सौ दो हो जाएगा, यानी बीस परसेंट बढ़ाता है। और बचत में साठ परसेंट का वृद्धि होता है, यानी साठ परसेंट वृद्धि मतलब क्या, तीन बट्टा पाँच, अगर पंद्रह का तीन बट्टा पाँच निकालेंगे तो नौ, और नौ अगर हम वृद्धि करेंगे तो ये पंद्रह नौ चौबीस हो जाएगा बचत। ठीक है, तो प्रतिशत का सवाल जब भी है तो इसी तरह से कैलकुलेशन कर लेंगे। अब ये नहीं कि पचासी गुने एक सौ बीस बटा सौ यानी बीस छः के बीस, बीस पंचे सौ, पाँच से सत्रह, सत्रह छः के इस तरीके से नहीं करेंगे, डायरेक्ट हम लोग कैलकुलेशन को फास्ट रखेंगे। तो अगर पंद्रह का यानी अगर बचत में साठ परसेंट वृद्धि होता है तो चौबीस रुपये बचत हो जाएगा, तो इसका मतलब बाद में उसका आय कितना हो गया, एक सौ दो अब प्लस चौबीस यानी एक सौ छब्बीस उसका आय हो गया होगा। यानी आय बराबर क्या होता है, खर्च प्लस बचत। तो उससे क्या बोला, उसकी आय में कितना का वृद्धि हुआ, यानी पहले आय सौ था बाद में एक सौ छब्बीस हो गया, तो कितना का वृद्धि हुआ, छब्बीस प्रतिशत का वृद्धि हो गया। तो जो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए होगा, यानी छब्बीस परसेंट का वृद्धि। अब नेक्स्ट सवाल देखते हैं। यदि किसी व्यक्ति ने एक निश्चित राशि पर दस परसेंट वार्षिक दर से तीन वर्ष के लिए उधार ली, जबकि ब्याज का वार्षिक रूप से संयोजित था, दो वर्ष पश्चात उसने छः हज़ार छः सौ चौंतीस रुपये का भुगतान किया और तीसरे वर्ष के अंत में तेरह हज़ार दो सौ रुपये का भुगतान कर दिया, भुगतान करके पूरा ऋण चुका दिया, तो उसके द्वारा उधार ली गई राशि कितनी थी। जैसे दस परसेंट दिया गया है, ठीक, हम मान लेते हैं कि एक्स रुपया वो उधार लिया, एक्स रुपया अगर उधार लेता है तो दस परसेंट की दर से दो ईयर में ये कितना रुपया हो जाएगा, दस। सबसे पहले हम इसको ये निकाल लेते हैं, सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, इसको और इफेक्टिव रेट निकाल लेते हैं, यानी दस परसेंट के दर से दो ईयर का इफेक्टिव रेट कितना होगा, दस प्लस दस प्लस दस गुने दस बट्टा सौ, यानी इक्कीस परसेंट। बहुत को याद भी होगा कि ये इक्कीस परसेंट होता है दो परसेंट के दर से इफेक्टिव रेट, यानी इक्कीस परसेंट तो ब्याज हुआ ना। अगर हम इसका एक सौ इक्कीस परसेंट निकालेंगे तो ये अमाउंट हो जाएगा दो ईयर में, यानी एक्स रुपया की राशि दो ईयर में इतना अमाउंट हो जाएगा। जब इतना अमाउंट हुआ तो दो वर्ष के बाद क्या किया, उसमें से छः हज़ार छः सौ चौंतीस रुपये का भुगतान कर दिया, यानी ये रुपया इतना हो गया और इसमें से छः हज़ार छः सौ चौंतीस रुपया भुगतान किया तो अब शेष इतना राशि बचा, शेष राशि इतना बचा। ये यानी जैसे एक्स रुपया उधार लिया था और दो वर्ष में ये एक सौ इक्कीस परसेंट हो गया होगा इफेक्टिव रेट से। अगर ये एक सौ इक्कीस रुपया हो गया होगा, एक सौ इक्कीस परसेंट, तो इसमें से अगर छः हज़ार छः सौ चौंतीस रुपया उधार चुका दिया तो दो वर्ष के बाद इतना राशि बच गया होगा। अब इस राशि पर दस परसेंट के दर से अगर ब्याज चलेगा तो ये एक सौ दस परसेंट अमाउंट हो जाएगा एक साल में। और तीसरा साल जमा कितना करता है, तीसरा साल वो तेरह हज़ार दो सौ रुपया जमा करता है, यानी इतना राशि शेष बचा। इस शेष राशि पर अगर हम दस परसेंट के दर से अमाउंट निकालेंगे तो ये एक सौ दस परसेंट हो जाएगा, यानी इतना रुपया चुकाना पड़ेगा। और चुका कितना है, तेरह हज़ार दो सौ, यानी ये किसके बराबर हो जाएगा, तेरह हज़ार दो सौ के बराबर हो जाएगा। अब यहाँ से हम लोग कैलकुलेशन करके हम लोग एक्स का मान निकाल सकते हैं, यानी एक जीरो से जीरो कट जाएगा, यानी ग्यारह से बारह बार में बारह सौ, यानी ये बारह हज़ार हो जाएगा, ये डबल जीरो उधर जाएगा बारह हज़ार। अब ये छः हज़ार छः सौ चौंतीस अगर उधर जाएगा तो ये कितना हो जाएगा, चार तीन छः आठ एक, यानी अठारह हज़ार छः सौ चौंतीस, यानी एक्स का एक सौ इक्कीस परसेंट बराबर कितना आ गया, अठारह हज़ार छः सौ चौंतीस। अगर बारह से हम काटेंगे तो एक बार में लगेगा, ये एक सौ इक्कीस बार में, यानी पाँच छः तीन, फिर ये कितना बार में लगेगा, पाँच बार में लगा दें, और फिर लास्ट में इकाई स्थान पे चार है तो यहाँ पे चार बार में लगेगा और ये डबल जीरो उधर जाएगा, यानी पंद्रह हज़ार चार सौ, ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अब नेक्स्ट सवाल आते हैं। चौवालीस किलोमीटर प्रति घंटा की गति से चल रही एक रेलगाड़ी उसी दिशा में आठ किलोमीटर प्रति घंटा की गति से चल रही एक व्यक्ति को पंद्रह सेकंड में पार करती है। यानी अगर किसी व्यक्ति को पंद्रह सेकंड में पार कर रही है तो यहाँ से हम रेलगाड़ी का डिस्टेंस निकालें। डिस्टेंस बराबर क्या होता है, टाइम गुना स्पीड। यानी अगर कोई रेलगाड़ी एक व्यक्ति को पार कर रहा है, इसका मतलब रेलगाड़ी अपने खुद की लंबाई को पार कर रही है, यानी यहाँ से जो डिस्टेंस आएगा वो रेलगाड़ी का लंबाई आ जाएगा। रेलगाड़ी का क्या आ जाएगा, लंबाई, क्योंकि अगर कोई रेलगाड़ी अप, किसी व्यक्ति को पार करे, इसका मतलब रेलगाड़ी अपनी खुद की लंबाई को पार कर रही है। तो टाइम कितना देगा, पंद्रह, और उसी दिशा में जा रहे हैं, यानी एक ही दिशा में जा रहा है, तो इस दोनों का चाल घट जाएगा, यानी चौवालीस में से आठ जाएगा तो छत्तीस किलोमीटर पर आवर है, और ये सेकंड में है, तो पाँच बट्टा अठारह से गुना करके हम इसको भी मीटर पर सेकंड में बदल देते हैं। यानी अठारह सौ दो बार में पंद्रह दस, यानी डेढ़ सौ मीटर उस रेलगाड़ी का लंबाई आ गया।
अब क्या बोले, यदि रेलगाड़ी विपरीत दिशा में चल रही महिला को 10 सेकंड में पार करती है तो महिला की गति क्या होगी, यानी स्पीड बराबर क्या होता है डिस्टेंस बाय टाइम। और स्पीड अगर विपरीत दिशा में जा रहा है तो दोनों का स्पीड जुट जाएगा, यानी ट्रेन का स्पीड कितना था 44 किलोमीटर पर आवर और महिला का speed x kilometre per hour मान लेते हैं, यानी ये टोटल स्पीड हो गया। और ये स्पीड बराबर क्या होगा, डिस्टेंस कितना डेढ़ सौ और टाइम कितना लग रहा है दस दस सेकेंड लग रहा है, यानी ये मीटर पर सेकेंड और ये किलोमीटर पर आवर, तो यानी पाँच बट्टा अठारह से गुना करके हम लोग क्या करते हैं इसको भी किलोमीटर मीटर पर सेकेंड में कन्वर्ट कर देते हैं। तो यहाँ से एक जीरो से एक जीरो कट गया, पाँच से ये तीन बार में, तो यानी चौवालीस प्लस एक्स बराबर चौवन, ये अठारह गुने तीन, तो एक्स बराबर कितना हो जाएगा दस, यानी इसका जो महिला का जो चाल आएगा वो दस किलोमीटर पर आवर, यानी ये जो दस है वो किलोमीटर पर आवर में ही है, क्योंकि यहाँ पे हम किलोमीटर पर आवर में लाए थे माने थे तभी तो इसको पाँच बटा अठारह को गुना करके मीटर पर सेकंड बदले ना, तो इसीलिए एक्स का जो मान आएगा वो किलोमीटर पर आवर में ही आएगा। अब नेक्स्ट सवाल देखते हैं, इसमें A plus B plus C बराबर कितना दिया गया है, दो दिया गया है, और A square plus B square plus C square जो दिया गया है वो छब्बीस दिया गया है। तो क्या निकालना है, A cube plus B cube plus C cube minus three A B C. तो इसका क्या फॉर्मूला होता है, A plus B plus C into A square plus B square plus C square minus A B minus B C minus C A. ठीक है, तो हमें सब कुछ पता है, A plus B plus C पता है, A square B square C square पता है, A B B C C A नहीं पता है। तो हम यहाँ से क्या करेंगे, यहाँ से स्क्वायर करके A B B C C A निकाल लेंगे। तो अगर हम इसका स्क्वायर करेंगे तो क्या होगा, A square plus B square plus C square plus two into A B plus B C plus C A बराबर दो का स्क्वायर चार। ठीक है, दोनों बगल स्क्वायर किए। अब हम क्या करेंगे, ये A square B square C square के बदले में क्या दिया गया, छब्बीस दिया गया है। अगर ये छब्बीस अगर उधर माइनस होगा तो ये कितना हो जाएगा, माइनस बाईस होगा। अगर ये हम दो से काटेंगे तो ये कितना बार में कटेगा, माइनस ग्यारह बार में कटेगा, यानी A B plus B C plus C A कितना आ गया, माइनस ग्यारह आ गया। अब हमें सब कुछ का मान पता चल गया, A plus B plus C दो दिया गया है और A square plus B square plus C square छब्बीस दिया गया है, और माइनस अगर यहाँ पे माइनस कॉमन लेंगे तो A B plus B C plus C A बचेगा और इसका मान माइनस ग्यारह है तो माइनस माइनस प्लस ग्यारह ये हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे दो गुने सैंतीस यानी सैंतीस दूना चौहत्तर, यानी ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर होगा। तो इस तरह का सवाल बहुत बार आ चुका है, तो इसीलिए ये फार्मूला को याद कर लेना है। अब नेक्स्ट सवाल लेते हैं, यानी A plus one by A बराबर तीन दिया गया तो ए के power four plus one by power four, यानी कहीं पे अगर A plus one by A बराबर एक्स रहता है तो A square plus one by A square क्या होता है, एक्स स्क्वायर माइनस टू। उसी तरह से यहाँ पे A plus one by A बराबर तीन दिया गया है, अगर हम इसका स्क्वायर करेंगे यानी A square plus one by A square क्या होगा, एक्स स्क्वायर माइनस टू, यानी तीन का स्क्वायर माइनस दो कितना हो जाएगा सात, नौ में से दो के सात। फिर हम स्क्वायर अगर करते हैं तो एक power four plus one by एक पावर फोर आएगा और ये क्या हो जाएगा सात का स्क्वायर माइनस दो यानी उनचास माइनस दो सैंतालीस, ऑप्शन नंबर ए।
अब नेक्स्ट सवाल देखते हैं। यहाँ क्या देगा, one plus tan square theta into, sorry यहाँ पे प्लस है, plus one plus one by tan square theta बराबर क्या दिया गया है, के दिया गया है। तो रूट के का मान निकालना है। तो या तो हम थीटा का मान पुट कर देंगे, थीटा का कोई मान पुट कर देंगे, या फिर क्या करेंगे हम लोग इसको बेसिक से भी सॉल्व करेंगे। अगर हम थीटा का मान 45 डिग्री यहाँ पे पुट करते हैं, थीटा का मान 45 डिग्री, 45 डिग्री, तो ये मान क्या हो जाएगा, वन प्लस वन प्लस, और ये मान क्या होगा, वन प्लस वन टेन पैंतालीस एक होता है, यानी बराबर के, तो के बराबर कितना हो जाएगा, एक एक दो एक तीन एक चार, यानी के बराबर चार। तो हमें रूट के का मान निकालना है, तो रूट के कितना हो जाएगा, रूट चार यानी दो, यानी रूट के का मान दो आया। तो ऑप्शन में थीटा का मान 45 डिग्री रखने पे दो कहाँ पे आएगा, तो वो केवल एक ही ऑप्शन में आएगा, वो cosec theta into sec theta, क्योंकि कोसेक पैंतालीस भी रूट टू होता है और सेक पैंतालीस भी रूट टू, यानी रूट टू गुने रूट टू टू, यानी इसका जो आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर होगा, बाकी कहीं पे भी दो नहीं आएगा। या फिर बेसिक से भी इसको सॉल्व करेंगे तो भी। अब नेक्स्ट सवाल आते हैं। इसमें क्या है कि सोलह भागा, पहले हम लोग का का काम करेंगे, यानी चार चौका सोलह, यानी सोलह भागा सोलह ये कितना हो जाएगा, एक हो जाएगा, और एक को हम किसी भी संख्या से गुना करेंगे तो बात बराबर ही होगा, तो हम यहाँ से यहाँ तक को हटा देते हैं, ठीक है। अब नेक्स्ट सवाल आते हैं, नेक्स्ट प्रोसेस पे आते हैं, यानी यहाँ पे है तीन भागा, यानी चार गुने तीन भाग तीन प्लस तीन छः, क्योंकि पहले ब्रैकेट का काम करते हैं, और का फोर, ठीक है, भाग इसमें क्या हो जाएगा, दो भागा कितना बत्तीस, क्योंकि पहले का का काम करेंगे ना, पहले का का काम करेंगे तो आठ चौका बत्तीस, ठीक है। यहाँ पे तीन भाग, यानी यहाँ पे कितना हो जाएगा चार तीन बारह और भागा छः यानी दो का चार, ये ब्रैकेट आप हटा देते हैं, दो का चार ये आया, और भागा ये एक बट्टा सोलह हो जाएगा ना, दो बट्टा बत्तीस यानी एक बट्टा सोलह। अब ये कितना हो जाएगा, चार दूना आठ, पहले का का काम करेंगे, यहाँ पे भागा है यानी तीन बट्टा आठ ये हो जाएगा गुना, और ये सोलह ऊपर चला जाएगा यानी आठ से दो बार में, यानी तीन दूना छः, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा। तो जितना जल्दी हो सके इस सब सवाल को बना लेना है, क्योंकि इस सब सवाल में अगर हम समय बचाएंगे तो ही हम किसी दूसरे सवाल में उस समय को यूज कर पाएंगे। अब नेक्स्ट सवाल देखते हैं। त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल एक इकाई है, ठीक है, और डी ई बी सी के समानांतर एक सीधी रेखा है, यानी डी ई जो है बी सी के समानांतर है। तो सबसे पहले एक त्रिभुज बना लेते हैं, ए बी सी और डी जो है वो बी सी के समानांतर है।
अब क्या बोला जा रहा है, ए बी और ए सी पर डी ई है, यानी ए बी पर डी और ए सी पर ई है। इस प्रकार जो रहे कि ए डी अनुपात बी डी जो है वो एक अनुपात छः, यानी ए डी एक तो बी डी छः हो जाएगा, यानी एक अनुपात छः है। तो त्रिभुज ए डी ई और ए बी सी के क्षेत्रफल का अनुपात हम लोग को पता है कि जब बी सी के समानांतर ये ए डी ई हो जाता है तब ये छोटा त्रिभुज ए डी ई यानी छोटा त्रिभुज ए डी ई और एक बड़ा त्रिभुज ए बी सी, ये दोनों क्या हो जाएगा, समरूप हो जाएगा। और जब ये समरूप होता है तो उसका जो एरिया का अनुपात होता है ए डी ई बट्टा एरिया ऑफ त्रिभुज ए बी सी जो होगा वो क्या हो जाएगा, उसके भुजा के अनुपात के स्क्वायर के बराबर। यानी इसका भुजा अगर हम ए डी लेंगे तो बड़ा वाला का भुजा ए बी लेना पड़ेगा, बड़ा क्योंकि बड़ा वाला त्रिभुज में ए बी है, यानी ए डी बट्टा ए बी का स्क्वायर हो जाएगा। तो ए डी एक है और ए बी कितना हो जाएगा, एक प्लस छः सात, यानी पूरा लंबाई सात है, यानी एक बट्टा सात का स्क्वायर यानी एक अनुपात सात सत्ते उनचास, यानी ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर हो जाएगा। अब नेक्स्ट सवाल देखते हैं। त्रिभुज ए बी सी में ए सी पर डी एक बिंदु है, ये त्रिभुज ए बी सी हो गया और ए सी पर कोई जो बिंदु है वो डी है, ये डी ले लेते हैं, ए सी पर कोई बिंदु। इस प्रकार है कि ए बी बी डी और डी सी बराबर है, यानी इस प्रकार है कि ये ए बी और ये बी डी और ये डी सी, ये तीनों भुजा आपस में बराबर हैं। और बी ए डी जो है वो सत्तर डिग्री दिया गया है, यानी ये जो एंगल है बी ए डी वो सत्तर डिग्री दिया गया है। तो क्या चीज़ निकालना है, एंगल बी, यानी ये पूरा कोण का माप मान निकालना है। देखिए हम लोग को क्या पता है त्रिभुज में बराबर भुजा के सामने का कोण बराबर होता है। जैसे अगर ये दोनों भुजा बराबर है इस त्रिभुज में, तो इस भुजा के सामने ये कोण और इस भुजा के सामने ये कोण, ये दोनों क्या होगा, बराबर होगा। इन बराबर भुजा के सामने का कोण बराबर होता है। अगर हम त्रिभुज ए बी डी लें, ए बी और डी ले अगर ए बी डी, तो ये सत्तर डिग्री है, यानी ये ये भुजा और ये भुजा बराबर है, यानी बी डी और ए बी बराबर है। तो इस भुजा के सामने ये कोण और इस भुजा के सामने ये कोण बराबर होगा, तो यानी ये सत्तर डिग्री, तो ये भी क्या हो जाएगा सत्तर डिग्री। त्रिभुज के तीनों कोणों का योग एक सौ अस्सी डिग्री, यानी सत्तर सत्तर एक सौ चालीस, तो बाकी बचा चालीस डिग्री ये हो जाएगा। अब आते हैं ये त्रिभुज में, त्रिभुज बी डी सी में, ये त्रिभुज बी डी सी में, ये बी डी सी के लिए बाहरी कोण होगा और बाहरी कोण जो होता है पर आंतरिक सम्मुख कोण के योग के बराबर होता है, यानी ये जो बाहरी कोण होगा इस दोनों कोण के योग के बराबर होगा और ये दोनों कोण भी आपस में बराबर होगा, क्योंकि ये दोनों भुजा बराबर है, ये भुजा और ये भुजा अगर बराबर है तो इस भुजा के सामने ये कोण और इस भुजा के सामने ये कोण, और इस दोनों कोणों का योग सत्तर डिग्री, इसका मतलब ये दोनों पैंतीस पैंतीस हो जाएगा, पैंतीस पैंतीस, तो यानी ये पूरा एंगल निकालना है ना, तो चालीस प्लस पैंतीस पचहत्तर, यानी ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर हो जाएगा। अब नेक्स्ट सवाल आते हैं। पी क्यू आर एस एक चक्रीय चतुर्भुज है, यदि कोण पी कोण आर का तीन गुना और कोण एस कोण क्यू से पाँच गुना, यानी चक्रीय अगर चतुर्भुज है तो इसका मतलब आमने सामने के कोणों का जो योग होगा वो एक सौ अस्सी डिग्री होगा, यानी पी क्यू आर एस तो P जो है R से तीन गुना है, यानी R को अगर हम x मानेंगे तो P तीन एक्स होगा और आमने सामने कोनों का योग एक सौ अस्सी डिग्री, यानी x plus तीन एक्स बराबर एक सौ अस्सी डिग्री, तो यानी चार एक्स बराबर एक सौ अस्सी, तो x बराबर कितना हो जाएगा पैंतालीस डिग्री, x का मान पैंतालीस डिग्री आ गया। और क्या बोला, कोण S कोण Q का पाँच गुना, यानी Q को अगर हम y मानेंगे तो S five Y हो जाएगा और आमने सामने कोनों का योग एक सौ अस्सी डिग्री होगा, यानी पाँच वाई प्लस वाई यानी सिक्स वाई बराबर एक सौ अस्सी डिग्री, तो y बराबर कितना हो जाएगा तीस डिग्री हो जाएगा। तो क्या चीज़ पूछ रहा है, कोण Q और कोण R का मान, यानी कोण Q Y है, Y का मान तीस डिग्री, अब प्लस कोण R, कोण R x है और x का मान पैंतालीस डिग्री, यानी तीस प्लस पैंतालीस पचहत्तर, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो हमेशा ध्यान रखेंगे जो चक्रीय चतुर्भुज में आमने सामने कोणों का योग होता है वो एक सौ अस्सी डिग्री का होता है। अब नेक्स्ट सवाल आते हैं, तीन संकेंद्रित वृत्त की त्रिज्या चार पाँच सात के अनुपात में है। आंतरिक वृत्तों के बीच के क्षेत्रफल का दो बाहरी वृत्तों के बीच के क्षेत्रफल से अनुपात ज्ञात करें। यानी जैसे तीन संकेंद्रीय वृत्त, संकेंद्रीय वृत्त मतलब क्या है, एक ही केंद्र हो, तीनों का केंद्र एक ही हो, वही संकेंद्रीय वृत्त होता है। दो वृत्त हो गया और ये तीसरा वृत्त हो गया। ये तीन संकेंद्रीय वृत्त हैं और तीनों का जो केंद्र है वो एक ही है। और इसका त्रिज्या का अनुपात चार पाँच सात दिया गया, इसका त्रिज्या चार, तो ये बीच वाला का त्रिज्या पाँच और ये बाहर वाला का त्रिज्या सात दिया गया है। ठीक है, आंतरिक वृत्त के बीच का क्षेत्रफल, यानी आंतरिक में ये दोनों वृत्त हैं, जहाँ लाल को पॉइंट आउट किया वो ये दोनों वृत्त है आंतरिक में, तो ये दोनों के बीच का क्षेत्रफल का बाहरी दो वृत्त, यानी बाहर का दो वृत्त कौन है, एक ये है और एक ये है, इस वृत्त के क्षेत्रफल से अनुपात निकालना है, यानी ये वाला वृत्त का इस वृत्त के क्षेत्रफल से अनुपात निकालना है। तो अनुपात निकालना है तो जो अगर त्रिज्या का अनुपात पता चल गया तो क्षेत्रफल का अनुपात उसका स्क्वायर हो जाएगा। अगर हम अनुपात में बात करें तो अंदर वाला का क्षेत्रफल कितना हो जाएगा सोलह और बाहर वाला का क्षेत्रफल पच्चीस। अगर बाहर वाले के क्षेत्रफल में से हम अंदर वाले के क्षेत्रफल घटा देंगे तो ये वाला क्षेत्रफल कितना हो जाएगा नौ, पच्चीस में से सोलह गया नौ। अब क्या करते हैं, जैसे इसका क्षेत्रफल निकालना है तो इस बाहर वाले का त्रिज्या कितना है पाँच सात, सात का स्क्वायर उनचास, और अंदर वाले का त्रिज्या कितना है पाँच, पाँच का स्क्वायर पच्चीस, सॉरी अंदर वाले का त्रिज्या सोलह है ना, अंदर वाले का त्रिज्या सोलह है, तो उनचास में से सोलह घटाएंगे, एक मिनट एक मिनट एक मिनट, यहाँ कंफ्यूज मत होइएगा। बाहर वाले का त्रिज्या, बाहर वाले का त्रिज्या, एक हम दूसरा कलम ले लेते हैं, ये काला कलम लिए, बाहर वाले का त्रिज्या कितना है, सात है, तो सात का स्क्वायर उनचास हो जाएगा। हमें ये भाग का क्षेत्रफल निकालना है ना, तो हम यहाँ तक का त्रिज्या वाले को माइनस कर देंगे और ये जो बीच वाला का त्रिज्या है वो दिया गया पाँच, यानी पाँच का स्क्वायर पच्चीस को माइनस करेंगे तो ये कितना हो जाएगा चौबीस, यानी बाहर वाले का जो क्षेत्रफल आ गया वो चौबीस आ गया और अंदर वाले का जो क्षेत्रफल है वो कितना है नौ है, यानी नौ अनुपात चौबीस कितना हो जाएगा तीन अनुपात आठ। ऑप्शन तीन से काटेंगे तो तीन अनुपात आठ, ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर होगा। यानी जो त्रिज्या का अनुपात, क्षेत्रफल का जो अनुपात होता है वो त्रिज्या का स्क्वायर हो जाता है। अब डी एस सवाल है, इस इसको भी देखते हैं हम लोग। इसमें क्या है कि 2013 और 2016 के दौरान बी प्रकार के कारों का कुल उत्पादन, यानी तेरह में बी कितना है सैंतालीस और सोलह में बी कितना है चौवन, कुल उत्पादन कितना हो जाएगा सैंतालीस प्लस चौवन यानी सात चार ग्यारह पाँच चार नौ एक दस यानी एक सौ एक। दो हज़ार तेरह से सोलह के दौरान, सॉरी तेरह से सोलह बोल रहा है, तेरह से सोलह यानी सबको जोड़ना पड़ेगा, तेरह से सोलह में बी सबको जोड़ना पड़ेगा, तो कितना हो जाएगा सात पाँच बारह, आठ बीस चार चौबीस दो, फिर पाँच दो सात पंद्रह चार उन्नीस दो इक्कीस दो सौ चौदह हो जाएगा। दो हज़ार तेरह से चौदह तक में बी प्रकार कारों को कुल उत्पादन दो सौ चौदह और दो हज़ार सत्रह में कारों का कुल उत्पादन का, दो हज़ार सत्रह में कार का कुल उत्पादन कितना हुआ था, यानी छः चार दस दो बारह, छः अठारह दो बीस दो, यानी छः छः बारह, छः अठारह छः चौबीस, सात इकतीस दो तैंतीस, यानी तीन सौ तीस हो गया था, यानी दो सौ चौदह बट्टा तीन सौ तीस गुने सौ, यानी एक जीरो से एक जीरो कट जाएगा, यानी तैंतीस को अगर हम इक्कीस सौ चालीस में हम डिवाइड करेंगे तो कितना हो जाएगा, तैंतीस से ये छः बार में लगेगा, छः तीन अठारह, छः तीन अठारह उन्नीस, फिर ये कितना छः, एक मिनट, यहाँ पे बोला जा रहा है कितना प्रतिशत कम है, दो हज़ार सत्रह के काल से कुल के उत्पादन कितना प्रतिशत कम है, कितना प्रतिशत है ये नहीं, कितना प्रतिशत कम है ये निकालना है। यानी इसका 214 आ गया था और 2017 का कुल उत्पादन 330 आ गया था, तो कितना कम हो रहा है, पहले घटा लेंगे इसमें छः एक एक, एक सौ सोलह कम हो रहा है कितना से, 330 से गुना सौ, अब ये प्रतिशत आ गया, एक जीरो से एक जीरो कट गया, तैंतीस में हम लोग क्या करेंगे एक सौ सोलह ग्यारह सौ साठ से भाग देंगे तो ये तैंतीस तीन निन्यानवे लग जाएगा। फिर यहाँ पे कितना आएगा सात और एक, एक सौ सत्तर और तीन छः अठारह यानी पैंतीस पॉइंट में लगभग आएगा, तो पैंतीस पॉइंट में एक ही ऑप्शन ए है, तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। यहाँ पे कितना प्रतिशत कम है वो बोला जा रहा था।
सेम इसी तरह का ये भी सवाल है। 2015 में बी प्रकार के और 2013 में सी प्रकार के कारों का कुल उत्पादन, 2013-14 में ई प्रकार के कारों का कुल उत्पादन का कितना प्रतिशत है। यानी इसमें भी सवाल में मिसिंग है, इसमें भी कितना प्रतिशत अधिक होना चाहिए, यानी इसमें होगा कितना प्रतिशत अधिक है, यानी सवाल मिसिंग है इसमें, ठीक है। तो 2015 में बी और 2013 में सी, यानी 15 में बी कितना है अंठावन और 13 में सी कितना है, 13 में सी बावन है, 13 में सी बावन है। तो अंठावन बावन का जो योग कितना हो जाएगा 110। और दो हज़ार उसके बाद 2013 में तेरह चौदह में ई, यानी 13 में ई तैंतालीस और 14 में ई सैंतालीस, इसका जो योग कितना हो जाएगा 90, यानी तो 14 में ई के कुल उत्पादन का कितना प्रतिशत है, तो यहाँ पे कितना प्रतिशत अधिक है होना चाहिए, तो कितना अधिक है 20 अधिक है, कितना में 90 में गुना 100, यानी एक जीरो से एक जीरो कट जाएगा, यानी 9 को अगर हम 200 से भागा देंगे तो नौ दूना अठारह, नौ दूना अठारह, यानी बाईस पॉइंट बाईस बाईस आ जाएगा, ठीक है। तो इसका जो आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी होगा। तो यहाँ सवाल को सुधार देंगे, यहाँ पे होना चाहिए उत्पादन का कितना प्रतिशत अधिक है, तभी आंसर बाईस पॉइंट बाईस बाईस आएगा, नहीं तो कोई ऑप्शन नहीं मैच करेगा। अब नेक्स्ट सवाल आते हैं। 2017 में ए प्रकार के कार और 2015 में डी प्रकार के कारों का कुल उत्पादन, 17 में ए कितना है चौंसठ और 15 में डी, यानी 15 में जो डी दिया गया है वो कितना देगा छप्पन का कुल उत्पादन कितना हो जाएगा छः चार दस और छः पाँच ग्यारह का बारह एक सौ बीस हो जाएगा। के कुल उत्पादन का 2013 में बी और ई, यानी 2013 में बी सैंतालीस और ई तैंतालीस, यानी इसका योग कितना हो रहा है सौ से अनुपात क्या होगा, यानी एक सौ बीस अनुपात सौ कितना हो जाएगा बीस से छः बार में, सॉरी ये नब्बे होगा ना, यानी सैंतालीस और तैंतालीस का योग करेंगे तो नब्बे होगा, यानी तीस से ये चार बार में और तीस से ये तीन बार में, यानी चार अनुपात तीन, ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर हो जाएगा। अब नेक्स्ट सवाल देखते हैं। यदि डी प्रकार के कारों के उत्पादन को एक पाई चार्ट में हम दर्शाएं तो 2016 में का 2016 का त्रिज्यखंड क्या होगा, यानी डी प्रकार। तो डी प्रकार में पहले निकाल लेते हैं दो हज़ार टोटल कितना है, ठीक है। तो टोटल कितना है छः तीन नौ पाँच चौदह छः बीस दो और छः बारह अठारह चौबीस तीस, यानी तीन सौ टोटल हो जाएगा, टोटल तीन सौ है। तो किसका पूछ रहा है डी प्रकार का 2016 में ना, 2016 में डी प्रकार का जो कार है वो कितना है पैंसठ है, कितना में तीन सौ में। तो वृत्तखंड निकालना है, तो वृत्तखंड निकालने के लिए हम लोग 360 से गुना कर देते हैं, यानी सेक्टर कोण निकालना है क्योंकि वृत्तखंड में टोटल 360 डिग्री कोण होता है, तो प्रतिशत निकालना होता है तो 100 से गुना करते हैं और वृत्तखंड निकालना है तो 360 से गुना करेंगे। अगर एक जीरो से एक जीरो कट जाएगा और ये छः से पाँच बार में, छः से ये छः बार में और ये पाँच से तेरह बार में, यानी तेरह गुने छः अठहत्तर डिग्री का कोण बनेगा। ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर होगा।
तो आज का सेशन यही समाप्त होता है। Thanks for watching this, thank you, bye bye.